जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनवरी माह 2023 के आखिरी तीन दिनों के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए 29 जनवरी, 30 जनवरी और 31 जनवरी का दिन कैसा रहेगा, इन तीन दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा और इन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। आपके जीवन में होने वाले छोटे बड़े हर तरह के बदलाव के बारे में, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए पहले इन तीन दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 29 जनवरी का दिन, ये शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है जो सुबह 9 बजे तक रहेगी। उसके बाद नवमी तिथि शुरू हो जाएगी। भरणी नक्षत्र है, शुभ नाम का योग और शुक्ल नाम का योग है, दोनों ही योग उत्तम है। चंद्रमा मेष राशि में रहेंगे, राहु के साथ युति कर रहे हैं। सूर्य मकर राशि श्रवण नक्षत्र में और रवि योग भी बनेगा इस दिन। अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। तीस जनवरी सोमवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि सुबह दस बजकर ग्यारह मिनट तक, उसके बाद दसवीं तिथि प्रारंभ हो जाएगी। कृतिका नक्षत्र है, शुक्ल नाम का योग और ब्रह्म नाम का योग है। चंद्रमा राशि बदलकर वृषभ राशि में आ चुके हैं। सूर्य मकर राशि श्रवण नक्षत्र में और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है, साथ में रवि योग भी है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। इकतीस जनवरी इस महीने का अंतिम दिन मंगलवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट तक, उसके बाद एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। रोहिणी नक्षत्र रहेगा, ब्रह्म नाम का योग और इंद्र नाम का योग बनेगा। चंद्रमा वृषभ राशि में, सूर्य मकर राशि में। इस दिन रवि योग बनने वाला है और अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। इसके अलावा तीस जनवरी का जो दिन है, इस दिन एक बड़ा परिवर्तन भी है। शनि जो कि अपनी राशि कुंभ राशि में विराजमान है, शनि इस दिन अस्त हो जाएंगे अगले तैंतीस दिनों तक के लिए। छह मार्च तक शनि अस्त रहेंगे, यानी कि प्रभावहीन रहेंगे। सूर्य के तेज प्रकाश के कारण शनि जो है वो अस्त हो जाते हैं, या सूर्य के ज्यादा नजदीक होने पर जो ग्रह ज्यादा नजदीक होता है वो अस्त हो जाता है, प्रभाव प्रभावहीन हो जाता है। तो अब इसका भी किस तरह से प्रभाव सिंह राशि के लोगों पर होगा ये भी हम जानेंगे। तो चलिए जानते हैं विस्तार से। पहले बात करेंगे उनतीस जनवरी के बारे में। उनतीस जनवरी का दिन स्वास्थ्य के लिहाज से अच्छा रहने वाला है। आपके कार्यक्षेत्र में आपके वरिष्ठों का दबाव रह सकता है और आपका जो कामकाज है उसमें आपकी एकाग्रता को कोई भंग करने की कोशिश कर सकता है, यानी किसी भी काम में कोई रोड़ा अटका सकता है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ ध्यान जरूर रखना होगा।
इस दिन धन संपत्ति के मामले में ठीक ठाक समय रहेगा। परिवार के साथ आप किसी सामाजिक गतिविधि में शामिल हो सकते हैं। जो लोग अब तक सिंगल हैं, उनकी मुलाकात किसी खास से होने की संभावना है। लेकिन बात को आगे बढ़ाने से पहले ये ज़रूर जान लें कि आप इस चीज़ के लिए तैयार हैं या नहीं, यानी आप इस मुलाकात के लिए तैयार हैं या नहीं। इस छात्र छात्राओं के लिए भी आज का दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। बस अपने काम को आज जो काम आपके लिए है उसको आज ही रखें तो अच्छा है, कल पर टालेंगे तो आपका नुकसान हो सकता है। जब भी आपको खाली समय मिले तो अपने जो आपका पेंडिंग वर्क है उसको कंप्लीट ज़रूर करने, ऐसा करना आपके लिए अच्छा रहने वाला है। बाकी व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए दिन जो है वो ठीक ठाक रहेगा। आप मानसिक रूप से काफ़ी खुश रहेंगे, मजबूत रहेंगे, मन में प्रसन्नता का भाव भी रहेगा, एक मन में एक हर्ष रहेगा, यानी खुशी का अनुभव कर पाएंगे आप। प्रॉपर्टी से संबंधित कोई कार्य अगर चल रहा है तो वहां से जरूर कुछ ना कुछ खुशखबरी सुनने को आपको मिलेगी। तो अच्छा दिन आपके लिए ये रहने वाला है। अब बात करेंगे 30 जनवरी के बारे में। 30 जनवरी एक तो चंद्रमा का राशि परिवर्तन, चंद्रमा आ चुके हैं वृषभ राशि में, और दूसरा यहाँ शनि भी अस्त हो चुके हैं। हालांकि हालांकि जो शनि का अस्त होना है वो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। स्वास्थ्य का आपको जरूर ध्यान रखना होगा शनि के अस्त होने पर। अगले 33 दिनों तक अगर पहले से कोई परेशानी है तो वहां आपको ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। बाकी वृषभ राशि के जो चंद्रमा है उनकी स्थिति आपके लिए शुभ बनी हुई है। अगर आप विदेश से संबंधित कोई व्यापार करते हैं, विदेश से संबंधित कोई कार्य करते हैं तो आपके लिए अच्छा समय रहेगा और इस दौरान आप अपने किसी सौदों को अंतिम रूप देने के लिए भी तैयार रहेंगे। आपके लिए प्रबल संभावनाएं हैं कि विदेशी संपर्कों से अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। आपका अगर कोई पार्टनर में पार्टनरशिप में काम है, आपका पार्टनर है, तो वहाँ आपकी थोड़ी सी नोकझोंक हो सकती है, अशांति का माहौल हो सकता है, तो वहाँ थोड़ा सा तालमेल बनाकर आपको ज़रूर रखना है। अपने मिजाज और अपने संयम पर नियंत्रण रखना होगा। नियमित दिनचर्या का पालन करना होगा। परिवार के सदस्यों के साथ ठीक ठाक समय रहेगा, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी कि गंभीर टिप्पणियां भी आपको सुनने को मिल सकती हैं। अगर आप अविवाहित हैं तब आपके लिए अच्छा दिन है, विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। आज जो कि सोमवार का दिन है, आज आपको शुभ समाचार की प्राप्ति होगी जिससे मन प्रसन्न रहेगा। आप जानेंगे 31 जनवरी के बारे में, जो इस महीने का अंतिम दिन है। चंद्रमा वृषभ राशि में, योग बहुत अच्छे बने हुए हैं, इंद्र नाम का योग भी है और ब्रह्म नाम का योग भी है।
ये दिन ऐसा होगा जब चीज़ें आपके पक्ष में होंगी। शुरुआत थोड़ी सी चुनौतीपूर्ण हो सकती है, लेकिन अंततः देखेंगे दिन के अंत होते होते चीज़ें आपके पक्ष में होनी शुरू हो जाएंगी। बस आप अपनी गतिविधियों पर ध्यान ज़रूर रखें, सकारात्मक रहें, सकारात्मक बातचीत करें और अच्छे जो कार्य आपको ठीक लग रहे हैं, जो योजनाएं आपको ठीक लग रही हैं, वहां आप अपना कदम ज़रूर उठाएं। निवेश करना अच्छा रहेगा। पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई मामला अगर पड़ा हुआ है तो उसमें अभी थोड़ा विलंब और हो सकता है, तो उसको लेकर ज़्यादा टेंशन आप ना लें। दिन आपके लिए आज संतुष्टि देने वाला रहेगा। सेहत का थोड़ा ध्यान ज़रूर रखें। यात्राओं का योग भी है, कहीं यात्रा हो सकती है, कामकाज के सिलसिले में ये यात्राएं रहेंगी जो नए अवसरों को खोलने वाली होंगी। दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, आपके अपनों के साथ आज का दिन काफ़ी बेहतरीन रहेगा। आपकी राशि के स्वामी सूर्यदेव ये मकर राशि में अभी विराजित हैं और मकर राशि में सूर्य की जो स्थिति है वो सिंह राशि के लोगों के लिए अच्छी रहने वाली है। उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छी है जो सरकारी विभाग से जुड़े हुए हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आज उनको खुश होने का मौका मिल सकता है। और अगर हम बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन भी आपका अच्छा रहने वाला है, चीज़ें आपके अनुसार चलेंगी। सिंगल लोगों के लिए भी आज का दिन काफ़ी अनुकूल रहेगा। जो किसी तरह के डेली इनकम का कार्य करते हैं और किसी आ, आ, किसी ऐसी चीज़ों का कार्य करते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं उनका कार्य करते हैं, तो उनके लिए बिक्री बढ़ने की संभावनाएं ज़्यादा हैं, उनके लिए लाभ कमाने की संभावनाएं ज़्यादा बनी हुई हैं। तो कुल मिलाकर ये जो आखिरी तीन दिन हैं, इनमें जो ग्रहों का योग है उनका उनके प्रभाव से ये दिन आपके लिए अच्छे रहेंगे। तो इन दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।